नमस्कार दोस्तों मैं आलोक सर्मा आप सभी का स्वागत करता हूँ आज के इस वीडियो में आज का हमारा विशे है विश्व पर्यावन दिवस जैसा कि आप लोग जानते हैं विश्व पर्यावन दिवस 5 जून को मनाया जाता है तो इसको पांच जून को ही क्यों मनाया जाता है इस प्रिशन का जवाब आपको इस वीडियो को द्वारा जरूर मिल जाएगा तो बिस्व पर्यावन दिवस का इतिहास जुड़ा है पांच जून 1972 के एक सम्मेलन से पांच जून 1972 को सुईडन के स्टोकों में एक सम्मेलन आयुजित किया गया यह सम्मेलन आयुजित किया गया था संयुक्त राष्ट के द्वारा और इस सम्मेलन को कहा गया बिस्व पर्यावन सम्मेलन इसका उद्देश द्दा लोगों के बीच में परेवर्ण के बारे में जागरुकता फैलाना तो परेवर्ण की समस्या जब पूरे बिश्व के लिए एक खत्रा बन गई जब लोगों ने देखा कि परयावर्ण किस प्रकार से हमारे जीवन में एक महत्वूर भूमी का निवाता है और यदि परयावर्ण को दूसर होता है तो यह कैसे मानव जाती के लिए एक खत्रा है तो इनी सब बिस्यों को उठाने के लिए एक बिस्व सम्मिलन का आयोजन किया गया और यह आयोजन किया गया था 5 जून 1972 को इसी सम्मिलन को बोला जाता है विस्व पर्यावन सम्मिलन इसी सम्मिलन में यह डिसाइड हुआ कि प्रतेक बर्स पांच जून को विस्व पर्यावन दिवस के रूप में मनाया जाएगा तो यह जो पांच जून 1972 का दिन है इस दिन इस सम्मिलन में यह decide हुआ कि जो परयावन का विसे है यह एक बहुत बड़ा विसे है और इस विसे को control करने के लिए इस विसे को handle करने के लिए एक अलग से एक कुछ संस्था होनी चाहिए जो इस विसे पर काम करे तो एक संस्था भी बनाई गई इस दिन उसका नाम था UNEP United Nation Environment Program यह एक संस्था बनाई गई पांच जून 1972 को और इसका headquarter बनाया गया नैरोबी केन्या में यहाँ पर आपको एक बात और याद रखना है कि यह नर्नय तो ले लिया गया कि पांच जून को विस परयावन दिवस मनाया जाएगा यह नर्नय लिया गया था 1972 में लेकिन जो पिर्थम विस परयावन दिवस है बहे मनाया गया 5 जून 1974 को तो ये दो अलग-अलग डेटे हैं यदि आप से पूछें कि बिसव परेवन दिवस का जो जो पहला बिसव परेवन दिवस था बहे कब मनाया गया तो बहे मनाया गया था 5 जून 1974 को लेकिन यह निर्णाए 1972 में ही ले लिया गया था तो यह जो 5 जून 1974 को लेकिन दिवस मनाया गया था इसको होस्ट किस कंट्री में किया था इसको होस्ट किया था USA ने और जब भी लेकिन दिवस मनाया जाता है तो उसकी एक थीम होती है तो जो 1974 में प्रिथम लेकिन दिवस था उसकी थीम थी Only One Earth जैसा कि आप लोग जानते हैं पूरे बिस्व में बहुत अलग अलग प्रकार के जीब जनतु हैं जानबर हैं पेड़ पौते हैं इनसान हैं लेकिन जो हमारी प्रत्वी है बहे एक ही है और यही इस बर्स की थीम थी Only One Earth अब आपके दिमाग में एक प्रस्ण और उठ रहा होगा क्या भारत ने भी प्रेवन दिवस की मेजमानी की थी और उस समय जो थीम रखे गई थी बहे थी बीट प्लास्टिक पॉलुशन यहाँ पर अब यदि हम बर्स 2020 की बात करें तो बर्स 2020 में जो होस्ट कंट्री हैं बहे हैं कॉलंबिया और जर्मनी और थीम की बात करें तो थीम है बायो अब यह मैंशन रिडियो पसंद आया हो तुछिकल लाइक अवज से करें और और यहाद आप अभी तक मेरे चanneल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चनल को सब्स्क्राइब अवज से करें आपने मेरी वीडियो को देखा इसके बहुत बहुत धनिवाद थेंक्यू झाल झाल